गर्मी हो सरदी हो या फिर बरसाद किसी भी मौसम में यदि आम का मज़ा लेना चाहते हैं तो मेरी ये रेसिपी आप सभी के लिए है तो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ मेरट के देशी तड़के में मैं इसी तरह की अमेजिंग रेसिपी लेकर आती रहती तो इसके लिए कोई भी आम जो आपको पसंद हो मैंने यहां दशेरी आम लिया है आप गुलाब जामून हो लंगडा हो जो भी आम आपको अच्छा लगता हो आप उस आम से इस रेसिपी को बना के तयार कर सकते हैं तो सभी आम को धोके मैंने छील लिया है और छीलने के बा और इसे मिक्सी ग्राइंटर में बिल्कुल महीन पीसना है और जब यह पिस जाए तो हमें मेजरमेंड कटोरी से कप से किसी भी चीज़ से आप लेके इसको मेजर कर सकते हैं तो यहां मैं नाप लेती हूँ कोई भी कटोरी या कप से तो ये कितना बैठेगा उस हिसाब से हमें चीणी का मेजरमेंड करना होगा तो ये पाणी दो कप मेरा इसमें गूदा निकला है तो इसमें दो से तीन कप चीणी आप एड़ कर सकते हैं और तीन कप भी चीनी एड़ कर सकते हैं दो कप मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि यदि आपको हलका मीठा पसंद है या मीठे से कुछ प्रॉबलम है तो दो कप डालेगा यदि मीठे का कोई इशू नहीं है तो आप तीन कप भी यहाँ पे एड़ कर सकते हैं और हलके हाथों से इसे मिक्स करना है यदि हमने माली जेगा तीन कप चीनी ली है और आपको मीठा कम पसंद है तो आप कम पॉडर यूज करेंगे तो फिर आम का स्वाद उतना नहीं आ पाएगा तो इसलिए मैं दो कप और तीन का मेजर मैंट आपको बता रही हूं जब इसे हलके हाथों से मिक्स कर लें तो किसी प्लेट में पतली सी लेयर इस तरीके से बिछा देनी है बहुत ज्यादा मोटी नहीं बिछानी है जिसे आम पापड़ की लेयर होती है ठीक उसी तरीके से इसे फैला देते हैं जितनी भी प्लेट में आए तो देख लेते हैं काफी सारा ये बन के तयार हो जाता है क्योंकि मैंने सवा किलो के करीब आम लिया है तो इसमें काफी सारा बन जाएगा तो यहां चार प्लेटे मेरी भड़ चुकी हैं तो इसे हमें करना क्या है केवल कहीं भी चाय में हमें सुखाना है धूप में हमें नहीं सुखाना है पहले और दूसरे दिन हमें चाय में ही सुखाना है मैंने इसे दो दिन चाय में सुखाया है और दो दिन का रिजल्ट में आपको दिखा रही हूं किसी भी स्पून से या पल्टे से इस तरीके से इसको पलट देते हैं देखिए साइड वाला जो पोर्शन है वो सूखने लगा है और जो बीच का है वो थोड़ा गीला है तो इसे पलट देते हैं और दो दिन के बाद इसे आप धूप में रखके सुखा सकते हैं तो मैं दो दिन इसे चाए में रखा है और बाकी के दो से तीन दिन इसे धूप में रखूंगी और इसे बाद का रिजल्ट में आपको दिखाऊंगी बहुत ही कुरकुरा हो जाता है ये टोटल मिलाके मैंने पांस दिन सुखाया है दो दिन छाए में सुखाया है और तीन दिन मैंने इसे धोप में सुखाया है बिल्कुल करारा हो चुका है तो इसे हम जैसे मसाले पीशते हैं ठीक उसी तरीके से बिल्कुल पॉडर बनाके पीश लेते हैं यदि थोड़ा भी गीला हो तो आपको ये पीसना नहीं है क्योंकि हमें इस टोड़ करके रखना है और चीनी जब बिल्कुल अच्छी से सूख जाए ये आम अच्छी से सूख जाए तब हमें पीसना है ये देखिए जितना जीचा है इसे छान भी सकते हो आपको बहुत बारि पॉडर बनाना है तो चली में चान भी सकते हो या इसी तरीके से इसे स्टोड़ करके रख सकते हो क्योंकि जब दूद में बिलाओगे तो वैसे भी दूद में आसानी से घुल जाएगा तो यहां सभी को मैंने पीस लिया है और आप देख सकते हैं इसमें हमने कोई भी कलर बगएरा का यूज नहीं किया है और बहुत ही बढ़िया कलर आता है और इस से आप मैंगो शेक या फ्रूटी या रसना सभी बना के तयार कर सकते हैं अभी मैं आपको बना के भी दिखाऊंगे किस तरीके से आपको बनाना है और इसे इसे टोड़ करके भरी सर्दियों में या बरसात में जब आम खतम हो जाते हैं तो बच्चों को जैसे कोई दूद का फ्लेवर देना हो तो उसमें भी ये डाल के आप दे सकते हो तो यहां दो गिलास के लिए चार चम्मच मैंने पौडर लिया है एक गिलास दूद लिया है और इसे मिक्स कर लेते हैं इसे आप रई जैसा इसमें फिलेवर मिलेगा और बहुत ही स्वादिश्ट बनके ये तयार होता है बहुत से बच्चे होते हैं कि बिना हॉरलैक्स के चॉकलेट के दूद नहीं पीते हैं तो उन बच्चों के लिए ये पौडर बना के दीजेगा बहुत ही बैस्ट रहेगा क्यूंकि बच्चों को दूद में आम का फ्लेवर मिल जाता है और बहुत आसानी से वो पी भी लेते हैं तो इसका हम ड्रिंक कैसे बनाएंगे वो भी मैं आपको बताती हूँ जैसे रसना या फ्रूटी आपका पीने का मन है माली जी आपका शेक पीने का मन नहीं है और इसमें बस बिलकुल ठंडा पानी हम एड़ करेंगे तो आप देख सकते हैं कलर कितना बढ़ी आया है और स्वादी बहुत अच्छा आता है आप चाहो तो इसमें थोड़ा सचाट मसाला वगेरा भी डालके तयार कर सकते हैं जैसे सिकंझी वगरा हम तयार करते हैं तो ये बन के तयार हो गया हमारा जैसे रसना होता है या फ्रूटी होती है थोड़ा यदि इसे आप गरम पानी में पका के करेंगे तो ये गःड़ा हो जाएगा बिल्कुल जैसे फ्रूटी होती है ठीक उसी तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी आएगी यदि आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज लाइक शेर जरूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा कल सुभा फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ ठेंक यू